पंकेज भार्दाज यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है हम बात कर रहे थे और्गैनिक केमेस्ट्री की सीरीज की जिसमें हम एरोमेटिक सिटी को डिसकस कर रहे थे लास्ट क्लास में मैंने आपको बोला था कि अरोमेटिक कमपाउंड क्या होते हैं कौन-कौन से क्रेक्टरिक फीचर्स हैं जो अरोमेटिक कमपाउंड को बाकी और गेनिक कमपाउंड से अलग करते हैं कैसे हम चेक कर सकते हैं कोई compound aromatic होगा या नहीं होगा इसके लिए मैंने आपको दो criteria बताये थे पहला criteria था कि compound planar होना चाहिए यानि कि ring के सारे atoms की hybridization state sp2 या sp होने चाहिए और second criteria था हकल rule तो जिन compounds में planarity होने पर pi electrons का number 4n plus 2 के multiple में आता है तो वो aromatic compounds होते हैं और जिनमें 4n का multiple आता है उनको हम anti aromatic compounds कहते हैं और मैंने starting के दो example आप से detail में discuss किये थे homocyclic compounds and heterocyclic compounds आईए हम third category के अंदर enter करते हैं इस वीडियो से that is compounds which are named as anulines anulines जो compound है उनमें हम aromaticity कि स्थरा चेक करते हैं पहले हम देखते हैं कि anulines होते क्या है तो anulines these are cyclic fully conjugated system having even number of carbon atoms are called anulines cyclic conjugated system है और यहां पर जो conjugation है वो complete होता है ऐसा नहीं कि double bond single bond double bond single bond single bond ऐसा नहीं है यह conjugation complete होगा double bond और single bond दोनों alternate sequence में होंगे ऐसे compounds को हम बोलते हैं anulines anulines में carbon atom का number हमेशा even number में होता है जिसको हम n से denote करते हैं और किसी भी anulines का name करने के लिए उससे पहले वो number लिखा जाता है कि उस ring में कितने carbon atoms हैं जैसे 4 anulines का मतलब cyclic system में 4 carbon है 6 anulines का मतलब 6 carbon इस तरह से आईए सबसे छोटी anulines होती है बच्छों 4 anulines आप देख पारें complete conjugation या fully conjugated system का मतलब क्या है double bond single bond double bond single bond double bond तो continuously double bond single bond यह दूसरे के conjugation में रहते हैं इसलिए anulines are fully conjugated system जहां तक इनके इस 4 का सवाल है कितने carbon हैं इस ring में 1,2,3,4 तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं 4 anulines बोलते हैं अब anulines aromatic भी हो सकती है non aromatic भी हो सकती है और anti aromatic भी हो सकती है यह decide करेंगे हम उसी क्राइड़ी के बेस पर जो मैंने आपको पिसले वीडियो में बताया था जिन students मेरा पिसले वीडियो नहीं देखा उनसे मैं request करता हूं कि पहले वो देख लें अच्छे से उसके बाद आपको सब्सक्राइब अच्छे से समय में आएगा आए हम बात करें पाइलेक्टरॉंज की काउंटिंग पहली बात तो स्टेट निकालते हैं asp2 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 आप जानते हैं अगर carbon double bonded होता है तो स्टेट क्या होती है एस्टी टू अगर सारे कार्म एटम सिटू है तो जो डबल बोंड है तो पाइलेक्टरन कानमबर कितना है और अगर उलेक्टरून 4 निल्यक्टर कने तो पर घंटी आरोमेटी कंपाउन्ट होगा तो फारस्ट एनृलीन यानि कि जो आपका फोर आप देख पारें इसमें सभी एस्पी टू भी है और पाई लेक्टोन नमबर छे तो प्लेनर भी और चेपा इलेक्टोन भी हो तो यह सविशन सब्सक्राइब बात करते हैं बहुत इंपोर्टन मॉलिकूल के बारे में जिसके जिस पर बेस्ट जनली पूछे जाते हैं बार बार अलगला कॉंपेटिटिव एक्जाम में यह एट अनुली तो कार्बन एटम का नमबर कितना एट अब यहां से आपको एसपी टू एसपी इएसपी टू इसपी टू यह सारे मेंबर एसपी दिख रहे हैं तो यहां पर एक मिस्टेक बच्चों से हो जाती है कि अगर सारे एसपी 2 है और पाईि लेक्टरोंस का नमबर टू इंट्बार एक तो टैनर भी यह गार्र सब्सक्राइब तो पता लगा कि यह तब शेप में रहता है यानि कि यह प्लेनर नहीं होता है बच्च छोटा से पॉइंट बताता हूं जब भी साइकलिक रिंग में कार्बन एटम्स का नंबर एट या बियोंड एट हो जाता है तो उस पूरे मोलिक्यूल को प्लेनर रखना कंपरेटिवली मुश्किल हो जाता है इसलिए उसकी प्लेनरेटी सब हो जाएगी तो कंपाउंड कैसा होगा नोन एरोमेटिक होगा ना कि एंटि एरोमेटिक तो बहुत इंपोर्टन केसा है कि सी ओटी साइकलो ओक्टा टेट्राइन साइक्लो ओक्टा टेट्राइन लगता तो था कि एंटी अरोमेटिक होगा लेकिन एक्टुली यह मोलेकुल कैसा होता है नोन अरोमेटिक होता है अब आठ के बाद 10 की बात करते हैं 10 अनुनीन बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन सिस्टम है 10 अनुनीन मैंने स्ट्रक्शर बना ल ग्रवंटन है अब इस मोलेकुल में अगर मैं प्लेंरेटी चेक करो तो sp2,sp2,sp2,sp2 सारे के सारे मेंबर क्या दिखाई दे रहे हैं मुझे स्टु दिखाई दे रहे हैं लेकिन यहां भी चोटा सा पाइट आपको याद अदकना है कि यहां पर क्या होता है यह दोनों एच आप जानते हों यह इस्थी प्लेट यह तीनों में होंगे जब इनके बीच में क्या स्टाट होजाता है बच्छों रिपल्शन स्टाट हो एक ही प्लेन में दो अेतुम आखे एकी प्लेवर्चिन हो यह कारान इसने के दोनों रिंग नौकर ंंप यह तो एक इस एक दोनों पार्ट सेम प्लेन में ना आ उक यह वाला पार्ट फोड़ा सा उठ जाता वहुत जाता है और रिंग का पाट उड़ जाता है तो मैंने स्कौच सोगी हो थे कोई डार किया हुए ये रिंग उड़ जाती है उड़ जाने से मोलिकुल प्लेणर नहीं रह पाता अगर मोलिकुल प्लेणर नहीं होगा तो हम क्या बोलेंगे यह नोन इर्मेटिक है याद रिखेगा 10 एन्य होता फिर तो जब प्लेनर ही नहीं है तो बात ही नहीं करूंगा मैं ना तो फॉरेंट प्लस टू की बात करूंगा ना मैं फॉरेंट की बात करूंगा मैं सिधा ही कह दूंगा लास्ट वीडियो में आपको बला था अगर मोलीकुल किसी भी कारण से प्लेनर नहीं हो पाया तो तो वो किस category में चला जाएगा बच्चों वो non-aromatic category में चला जाएगा तो याद रखेएगा 10-1 कैसे होते हैं नोन-aromatic अब अगर मेरे को इसको अर्मेटिक बनाना है तो हम क्या करते हैं वह इन दोनों हेच्ज यहां पर कोई जो आयां यहां करने से ची तो यहां नुगर्स कर रहे शक्का में लिकाग बीच में क्या कर एससी को बहुत है एसा होने से यह नहीं कह रहा कि यह वह उपर यह पर मेरे कुछ सब एक प्रइन के अगर आपको दिख जाए कि इन दोनों एच की जगां पर यह तो तो यह सोंट या एने आए रहज है याँ अवाज है उस केस में यह तीन ओंसिंद दuff पाउड प्हेले से था इसलिए यह भी अरोमेfully कोल यह कोली के विगिया होगा तो यह स्लिए सब्सक्राइlectric पोलीकुज QN बस्पी एरोमेटिक इन नेचर तो तैने लिन बहुत अच्छा इंपोर्टन एक्जाम्पल यह तैने लिन के बाद में बात करता हूं आगे 12 एनुलीन की जब कारवन एटम का नंबर 12 होता तो कैसा केस बनता ही देखते हैं है टैन के बात करता हूं 12 जाज से चांव गार्म एटम बहुत की इस तना से अंगर कारवन χोंगे और पाई लेक्टॉन भी इत्य होते हैं इसके अंदर 12 पाई लेक्टॉन ही आपके होते हैं तो मैं कैसे करता हूँ इसको देखी मैं 12 जान दीजेगा double bone single bone double bone single bone double bone single bone 123 4567 8 9 10 11 and 12 ही तो सबके सब मोनोसाइकलिक सिस्टम हैabh एनुलीन है अब यह इनके भीच में दूरी इतनी ँपढ़ जाती है कि एक्षेस रिपल्शन क्या हो जाता खतम हो जाता तो एक्षेस अगर तो मोलीकुल रापस प्लेंडि यह होगा तो क्या वोलू और सबी एस पीटूमें देख पाई लेक्टोंस उते हैं तो यह सब याद करेगा मैं भी रिवाइज कराँ आपको तो पहला केस था फोर एनुलीन, सिक्स एनुलीन, एट एनुलीन, टेन, एन लास्ट फिफ्ट केस इस ट्वेल्व एनुलीन, अब बात करते हैं आगे के 14 एलुनीं की कर यह भी बहुत इंपोर्टन के यह सा उसा पॉर्टीन एलुन हो जाता देखो 14 एलुनीं में यह फोर्टीन एलुन होती है जहांसे देखेगा यह आपकी 14 एलुनीं है – दब्ल बोन सिंगल ऑन डबल मौन सिंगल और न इन सोट 14 यहां पर क्या दिक्कत है यहां पर भी एक डिक्कत है यहां पर न क्या इन्ख आते हैं यह चारों एच इनके बीच में भी क्या हो जाती है रिपल्शन स्टार्ट हो जाती है इनके बीच में भी क्या स्टार्ट हो जाती है रिपल्शन स्टार्ट हो जाती है इसलिए 14 एलोनीन भी क्या होते है नोन अरोमेटिक होते है रिपल्शन गारनी चारों रिंग सेम प्लेन मे कि अगर मैं इस मोलिक्यूल का डी हाइडोजीनेशन करवा दो एच अटम निकल जाएंगे तो जब डबल में इसे दो एच अटम और निकल जाएंगे तो how to do the negative 12 234567 works to seven borns का मतलब का फैलेक्टों कितने 14 उसक्षातीन है तो 14 पाइलेक्तों अगर हो गए और मॉलटीन फिर फिर किस आगा कैसे होता है करके बताता हूं आपको अगर मैं इस म低 जीन ले कर दो सब्सक्राइब कर्वंड लगा तो कार्बन तो इस प्रोड हो गया क्या तो एक डॉब्ल पॉन्ड पॉर्ट हो गया एक टीपल फॉनए हां लगा दो एक अलगा दो ओल्टरनेट यह लगा दो यह मैं लगा दो हनगा दो तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, कई बच्चे क्या बोलते हैं कि सर पाई बॉन्ट तो 8 हैं, आपको पता टिपल बॉन्ट को हम क्या बोलते हैं, 2 पाई एक सिखमा, तो बच्चे क्या करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8, लेकिन ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हमको जो पाई बॉन्ट के पर जाते हैं, और एक बार में, एक एलेक्टों प्रेजित मूव करता है, दो दो एक सा थोड़ी मूव करते हैं, इसलिए, यहां दिखने को तो आपके कितने पाई लेक्टों है, 4, मैं वापस बोलता हूं, ट्रिपल बॉन्ट का मतलब एक सिगमा और 2 पाई, और 2 पाई में चोड़ाइ लेक्टों ने बावजूत, अब यह हैच एटम कम होते है, रिपल्सन क्या हो जाता है, खतम हो जाता है, और यह कंपाउंड क्या हो जाता है, एरोमेटिक कंपाउंड में करनोड हो जाता है, तो यहां दख लेगा, अगर मैं को पूछेगा, कि 14 एलोनीन कैसा है, तो मैं बोलूगा, नोल अरोमेटिक, लेकिन अगर मुझे पूछता है, डी हाइड्रो 14 एलोनीन, जिसमें 2 एच कम हो, तो कैसा होगा, वो अरोमेटिक होगा, इस बात को याद अख लेगा, फिर हम बात करते हैं, 16 एलोनीन की, कोई एक्सेप्शन नहीं, एंटी अरोमेटिक होता है, यह होता है, 16 एलोनीन, डवलवूं, गजौलों, टवलों, गजैन घौलोन, सिंगलोन, गजैन की में सिंगलोन, इस यह सिंगलोन, गजैन की tęख, है, सिंगली यह बढूण, ग्सकी लिदे क्या ओता है, दूरी बर्द आती है, जैन के कई लगएं, लग रहा होगा, कि सब यह पे तो रीपेलर्शन करते के यह फाली है यह क। शनन पर यूदर सबस्क्राइब कर रहा है तो एसे कंपॉण्ड क्या होते है जब यत्वराइएब के मल्टिफल में होता तो कैसे होते हैं आपके लिए यह क्योंकि इसके अंदर भी पिल्कुल वैसे सी स्ट्रक्चर बन जाती जैसे अब इक स्क्रेकर रहे हो िए यह मैं हमके ऐटीन में बना कि यह आपका एटीन अन। ने डबल बोन सिंगल ओन डबल ओन सिंगल ओन डबल ओन सिंगल ओन डबल ओन सिंगल ओन यह आपका एटीन एलनीन होता है तो आप देख पा रहे हैं कारबन एटीन है 123456789 10 11 12 13 14 15 16 17 18 और पाइलेक्टों भी कितने 18 एं नाइन डबल ओन है 123456789 तो जब मोलेकुल प्रेनर भी हो और 18 पाइलेक्टों भी हो तो 4N प्लस 2 अगर 18 है तो 4N होगा 16 एं की वेल्यू इंटीजर में आ चुकी है तो यह भी कैसा होता है 18 एंटीन लोलिन वी एरोमेटिक पाउंड होता है तो इस तरह से हमें एनुलीन के याणूर्मे करें तो बिल्कुल आसान सा तरीका इसको याद करने का तो यहाँ पढ़ लिया है तो यहां लिक्राओं में एनूलीन यहां मैं लिख रहा हूँ एनुलीन और यहां लिख रहा हूँ मैं नेचर उसकी नेचर के ऐसी एरोमेटेशिटी की रेफ्रेंस में सीरेल नमबर 1,2,3,4,5,6,7,8 तो अगर मैं एनुलीन लिखता हूँ 4 एनुलीन, 6 एनुलीन, 8 एनुलीन, 10, 12, 14, 16, and 18 तो क्या सीखा पने यह कैसी थी याद करो एंटी अरोमेटिक यह कैसी थी अरोमेटिक अब यह बहुत इंपोर्टन केस था आठ वाला याद है ना नोन अरोमेटिक क्यों क्योंकि स्की टप शेफ लिख भाई थे में आब रिटब शेफ हो जाता है नोन प्लेनर टैन अनुलीन भी कैसा था होना तो चीछ था एनुलीन, क्योंकि इसमें ट्रांस एक एक रिपल्शन होता है। है चलिए ट्वेल्ब एंटी प्रमेटिक है कि फोर्टीन फोर्टीन के में नोन और मैंटिक रिपल्शन के कारण लेकिन अगर आप गड़ों के डि हाइड्रो फोर्टीन एलोनीन तो ये क्या बन गई थी ऐरोमेटिक बन गई थी एरोमेटिक चली 16 एंटी एरोमेटिक और ये आज़े अज़िए आध रमेटिक तो इस समरी है एन एईली इन्टन्स की कि आप उनिक पिसके काटर नमबर देखके डारेक्ट आपको याद होना चाहिए कि कभ गभी अरोमेटिक है कभ गभी नोन अरोमेटिक है कभ गभी एंटियर मैटिक तो यह बात आपको सीखी एनिलींज के अब हम बात करते हैं अगले केस की फूर्थ केस की और वो जो फूर्थ केस है वह आपका है पॉली नुक्लियर अरोमेटिकम पॉर्थ के से पॉली नुक्लियर अरोमेटिकम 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 पॉली नुक्लियर अरोमे नोन बेंजेनोट पहले बात कब तो बेंजेनोट वालों तो पॉली नुक्लियर का मतलम नंबर ओफ्यूस एरोमेटी विंग मस्ट भी ग्रेटर देन वन एक से ज्यादा रिंग जब एक दूसरे जुड़ी होती है उनकों फ्यूस्ड हाइडोकार्बंस या पॉली नुक्लियर खैदेन जो पहला एकजंपल्स लेते हैं लेकिन एकसाNow ते मलेतों में सारे एक्टम दीटू ओर और पाईलेक्टॉं कितने हैं रश्चॉन मैंने बोला छाज पाई लेकटॉंस का नंबर 2 , 6014 वगएरवगए भीजह नौक्यू प्लेनर भी ओ तो केसा होता है минут इसके सब जुसरी रेज़ोणेटिक सबनेगी उसमें तो यह इसकी दूसरी रेजुनेटिक सवह ने तो किसी भी फ्यूज़ हाइडोकारवन में नंबर ओफ रेजोनेटिंग स्ट्चर होती है नंबर ओफ रिंग्स प्लस वन सिंपल से पंड़ा है बस इतना साहा धख लेना यह फर्मला तब लगेगा जब रिंग्स आपकी लीनियर कॉंजूगेशन लीनियर कनेक्टिड हो लाइन से कनेक्टिड हो ओब्लीक कनेक्टिड नहीं क्या मैंने बोला जब दो एरोमेटिक रिंग सीदी सी जूट जाएंगे त इसे तो जब भी लीनियर कॉंजूगेशन होता है तो एरोमेटिक रिंग्स के नंबर से एक ज्यादा बनती है अगर दो रिंग कंबाइन होगी तो स्ट्रक्चर किती बन जाएगी तो यह फाम्मला आप यूज करके कम से कम रेजनेटिक स्ट्रक्चर का नंबर तो टमिक जोट जाएंगी सुभ़ू दें एंथरा से अगर टीम दिक जूट जाते हुए सब्लगा अश्कौन बूलतें एंधरहसीएं पाय लेक्ट्रोंस तो यह भी आपको अगर 14 टो मौलिकूल कैसा होगा इसकी भी अगर कोई मैंसे नंबर ओफ रेजोनेटिक से पूछेगा तो मैं क्या भोलूँगा number of rings linearly connected plus one तो इसकी अगर आप बना के देखेंगे एंथ्रासीन की कितनी रेजनेटिक सेक्षर बनेगी फोर रेजनेटिक सेक्षर बनेगी आई हम बात करते हैं थर्ड एक्जामपल की और थर्ड एक्जामपल में हम बात कर रहे हैं फिनेंथ रिंग की अगर लीनियर कॉंजूगेशन नहीं हो यह रिंग से एक दूसरे से लाइन से नहीं जुड़ी हो तो उसकेस में क्या बोलते हैं उसको उसकेस में उसको बोलते हैं फिनेंथ रिंग इसमें भी पाई लेक्टों से का नंबर कितना होता है फोटीन होता है तो फिनेंट रिन भी क्या होती है एरोमेटिक कंपाउंड होती है इसके कारेंट वो फॉर्मला नहीं लगेगा अपना तो यह सीधी सी नहीं जुड़ी होती है यह उपर नीचे बस याद रख लिएगा रख लिजिएगा इसकी जो रेजुनेटिक शुक्षर इसके अंदर जो है दिया टियें साफिए इसके अंदर फाइव मिलती है तो अगर दो तो कंडिशने नहीं अनों दोनों में पाईल एक्टॉंस का नंबर फर्टीन होटा है इसलिए तीनों एग्जम्पल नैफ्दियन एंफ्रासिन फिनेंटरीन यह तीनों को हमें चोते की बात कर रहा हूं पूंता सिस्टम जो है बेंजनों इड में चल रहा है उसको बोलते हैं पाइरीन अगर एर्योमेटिक रिंग्स जो चार चार जूड़ जाएंगे अगर Airmatic Rings चार-چार जोर जाएंगे तो है तो यह होता है Pyrin Double Bone – Single Bone, Double Bone , Double Bone , Single Bone, Double Bone , Double Bone, Single Bone , Double Bond , Double Bone . और बीच में ऴेक डबल ऑन और ये पारी अब पारीइन का केसं बर्हट इंक्ट्स्टिंग है द्यान से बच्चों अब यहां पर बच्चे कर जाते हैं अगर मैं डबल वॉन का नंबर काउंट करो जान से सुनेगा है वान टू टू ट्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट तो एट डबल बोन के साब से पाई लेक्टों किते होगे सोला पाई लेक्टों सो और सारे कार्बन अब लगाओ इसा प्लेनर भी है और पाई लेक्टों फोरंड कि मॉल्टीफल मैं मैंने बोला तक फोर एट ट्रेल 16 ओंगे तो एंटियर मेंटिक होगा तो इससे लिगता तो यह की मोली कुल कैसा होगा एंटियर मेटिक लेकिन यह एंटियर मेतिक नहीं होता यह मुलीखल भी कैसा होता है एरोमेटिक होता है इसका क्या कारण है जब भी आपको मल्टिपल रिंग जोड़ दे तो फिर हमें केवल पाइप इलेक्ट्रोन पेरिफरी के देखने होते मिडल डबल गॉंड कभी भी इन्वोल्ड ही नहीं होता रहे से कैसे मैं बता रहा हूं आपको अगर मैं पेरिफरी पे चलूँ अगर मैं पेरिफरी पे चलूँ तो यह मेरा सिस्टम देखो यह देखो अगर मोरिकुल प्लेनर है तो केवल पेरिफरी यानिकी जो आउटर लाइनिंग लाइनिंग है उनके एलेक्ट्रोन क्लाउड आपस में दूसरे जूट जाएंगे तो एक जब भी मल्टिबर रिंग्स फ्यूज होती है चार या उससे ज्यादा तो पस्तम यह देखना होता है कि पूरा कॉन्जूगिशन आ रहा है नहीं आ रहा है और पाई लेक्ट्रोन नंबर भी किवल पैरिफरी का हमें काउंट करना होता है तो पैरिफरी में यह छूट जाए सिस्टम के लाता है कि सिसटम गलाते किसी उसको मेरा इविदेंस है मेरे पांस का मॉलिक्यूल का प्लेटीनें में हाइड़ोजन के साथ में हाइडोजीनीशन करवाया गया है जब इस मॉल्पाउंड वो सकता हाइड्रिय ने लेकिन केवाल को और ह Still pounds Children asta होता यह अंवह यानि कि जो compound मिला प्रोड़क्त मिला वह यह मिला अगर मैं इस पाइरीन का hydrogenation करवा हूं तो मेरे को जो compound मिलता है वह यह मिलता है मेरे को जो compound मिलता है वह यह मिलता है इसमें यह वाला डबल बॉन का यह हो चुका है देख लो 1 2 3 4 5 6 7 इसका मतलब यह हुआ कि यह double bond aromaticity के लिए चुरूरी था ही नहीं वाई समय से नाइस बात को aromatic compound जैसे benzene double bond होने के बावजूद addition reactions के लिए inactive होते हैं आप जानते हो generally aromatic compound का addition नहीं होता इनके जो characteristic reaction होती है electrophilic substitution reaction ठीक है तो एक बात तो confirm है कि benzene normal condition hydrogenate नहीं होती क्यों क्योंकि double bond actually double bond नहीं है यह double bond है यह electron localized नहीं है यह electron तो पूरी ring में घूम रहे है यह delocalized double bond है और जब double bond delocalize होता है तो ऐसे molecules में कभी भी addition reaction नहीं होती यानि कि जो जो double bond की electrons delocalization में involved हैं वो तो hydrogenation नहीं करेंगे लेकिन जो double bond involved ही नहीं है तो ऑपने आपको hydrogeneate कर लेगा तो अगर मैंना आपको कहा कि periphery बाले इसको कोई काम नहीं हो जाता है इसका मतलब तरह पारीन भी आरोमेटिक है और मजह की बाद हाइड हाइड इन इडिक यह फोस्के अंदर भी अभी जो पैरीफरी पर हैं वह 14 पाइलेक्टों साब क्या रहे देखिए तो वह यह कोई चेंज नहीं हुआ है तो इसकी पैरिफरी में वापस उतने ही लेक्टोन आ रहे हैं 14 क 14 तो याद रखेगा ये भी अरोमेटिक होती है और पाइरीन भी क्या होती है अरोमेटिक होती है इस तरह से हमें अरोमेटिक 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 होती है अब मैं कुछ एक्जांपल ले रहा हूं और इसके अंदर सबसे पहला जो मेरे दिमाग में आता है वह हमेशा आता है एजुली नोन बेंजीनुएड जब कंपॉंड की बात चलेगी तो मेरे दिमाग में सबसे पहला एक्जांपल आएगा एजुली यह होती है एजुली बहुत इंपोर्टेंट toughie compound है double bond single bond double repl union single grupp new don't इस compound को बोलते है एजुली हलाकि एजुली इसमय आपको क्वसि अरोमेटींग में भी पढ़ाऊँँगा है पर क्योंकि मैं फ्यूज वाले पढ़ा रहू थो यहां भी जिगर करता हूं बच्छों अगर मैं इस प्रीकूल में यौन सिकन तो क्या ये लेकि जब लुक करेंगे तो यह लेक्टो में आ मूव करें ऊण जब आगा तो की जब वह कुछ इस तरह की होगी इस अधरा रहने को पड़ा रहने दो यह बोन तो यहां होगा तो क्या इस कारु है अब बच्छो तो यह इसका 9 канал हॉ मैं है चुलीन की और यह इसकी पॉलर सो है अब यहाद रखेगा इसे कि पॉलर फॉर्म ज़ादा रहती हैура जी पॉलर फॉर्म के एंदर दोनों बंदोनों दोनों रिंगी फिल ना भोल गया है दोनों रिंग्स इंडिक्टाइना यह भी एज के यह दोनों सेप्रेटिटली रवेंटीक कारण यह ड़ी पोलर फॉर्म में ज्यादा रहता है किसकी कमप फॉर्म पॉलर फॉर्म की इसके कारण इसकी कुछ प्रोपर्टीज भी चेंज हो जाती है यह डाइपोलर होता है दूसरा इसका डाइपोल मॉमेंट बहुत ज्यादा हो जाता है लगभग 1.08 डी लुकलर भी हो जाता है डार्क ब्लू क्योंकि डी लोकलाइज एलेक्टॉन आ गए और नो डाओट एरुमेटिक होने की खारण यह एक्स्टीमली स्टेवल भी हो जाता है कि अर्मेटिक होने की कारण कि जो मोलिक्यूल है यह एक्स्ट्रीमली स्टेवल भी हो जाते हैं तो यह एजुलीन की कुछ प्रोपर्टिज हैं जो आपको याद रहते हैं तो ऐसे कंपाउंड जिनके अंदर फ्यूसरिंग तो हो लेकिन कोई भी बैंजेनोड नहीं हो नोन बै लेंजेनोड पोली नुकले अरोमेटिक कंपाउंड तो आज की क्लास में इतना ही टाइम बीत रहा है चल्दी अगले लेक्चर में इसको मैं वाइंड अप करूंगा जिसमें बहुत इंपोर्टेंट आपको क्रेग रूल सिखाने वाला हूं और मैं होमो अरो आरोमेटिकी और क्वासी अरोमेटिकी की बात करने वा रहा हूं तो आपने इस वीडियो को पूरा देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी ठैक्स तू यू इस वीडियो को ज्यादा चाहर नंबर में लाइक कीजिए शेर कीजिए और आप लोग लगा त सारी सित्रा केमिस्ट्री पढ़ते रहे हैं पंकज भारत्वाज चैनल की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मच बच्चम